दो ऐसे स्टॉक जो एट प्रेजेंट सौ रुपए के आसपास मिल रहे हैं और मजे की बात यह है ये दोनों ही स्टॉक अपनी बुक वैल्यू के आसपास ट्रेड कर रहे हैं। और इसी इंडस्ट्री के अंदर अगर हम अदर कंपनीज को कंपेयर करके देखें तो वो कंपनियां अपने बुक वैल्यू के तीन चार पाँच के मल्टीपल पर भी ट्रेड कर रही हैं। और मजे की बात यह भी है कि दोनों कंपनियों की earning F Y twenty four के अंदर ग्रो हुई है, शानदार परफॉर्मेंस दिखाई है दोनों ही कंपनियों ने। उसके बावजूद ये कंपनी अपने हायर लेवल से यहाँ पर गिरी हुई है। देखा जाए तो इनमें अच्छी खासी करेक्शन भी आ गई है, यानी कि ये कंपनियां एट प्रेजेंट वैल्यूएशन के लिहाज से सस्ती हैं, फंडामेंटल फाइनेंशियल काफ़ी सुधरे हैं, काफ़ी अच्छी कंपनियों ने ग्रोथ दिखाई है और वैल्यूएशन बहुत ही ज़्यादा आकर्षक दिख रहे हैं। और देखने वाली बात यह भी है कि ये सेक्टर बाजार के फ्लेवर में अब आता दिख रहा है, यानी कि इस साल ये सेक्टर कहीं ना कहीं सेकेंड हाफ में आपको अच्छा परफॉर्म करता हुआ दिख सकता है। ये दोनों ही कंपनी आपको अच्छा खासा रिटर्न बनाकर दे सकती हैं करंट लेवल से, यानी कि एक कंपनी तो यहाँ से डबल भी हो सकती है और दूसरी यहाँ से साठ से सत्तर परसेंट तक का रिटर्न आपको देने की क्षमता रखती है। जानना चाहते हैं दोनों कंपनियों का नाम, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं Vipin Jain, founder of Learn Equity with Vipin Jain. Friends, अगर आप share market में ट्रेडिंग या इन्वेस्टिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट खुलवाने जा रहे हैं तो आप हमारे चैनल पर दिए गए लिंक के माध्यम से आप स्टॉक के साथ डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं। अगर आप हमारे लिंक का यूज करके आप स्टॉक के साथ डीमैट अकाउंट खुलवाएंगे तो आपको टेलीग्राम पर premium membership free of cost provide कराएंगे, जहां पर आपको मार्केट अपडेट प्रोवाइड कराए जाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने पिछले दो दिन से हमारी वीडियो देखी है तो मैंने आपके साथ दो टॉपिक डिस्कस करे हैं, जिसमें मैंने आपके साथ पांच स्टॉक ऐसे डिस्कस करे जो बजट से जिनको फायदा होता दिख रहा है और पांच स्टॉक ऐसे डिस्कस करे जो जुलाई में आपको तेजी दिखा सकते हैं। और उसमें आप देखिए एन एल सी इंडिया का स्टॉक और एन बी सी सी का स्टॉक आज आपको अच्छा खासा रिटर्न दे रहा है। हमारा मानना यह है कि ये स्टॉक आपको पंद्रह से बीस परसेंट का रिटर्न ईजिली आने वाले कुछ समय के अंदर बना कर दे सकते हैं और आज चार चार पाँच पाँच परसेंट की तेजी इनके अंदर थी। उम्मीद करता हूं जिन्होंने हमारी वीडियो देखी होगी तो उनको काफ़ी कन्विक्शन मिला होगा और प्रॉफिट पर बैठे होंगे। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं हमारी आज की दो कंपनियां जो सौ रुपए के आसपास मिल रही हैं। सबसे पहले मैं आपको एक बात कहना चाहूंगा, अगर आप share market में इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, फंडामेंटल फाइनेंशियल वैल्यूएशन देखने सीख गए हैं, जो हम आपके साथ रेगुलर बातचीत करते हैं, अब आपको जरा यहाँ पर ट्रेंड को पकड़ना भी होगा, यानी कि सेक्टर पर भी नजर बनाकर रखनी होगी। अगर आपने सेक्टर ढूंढ लिया जिस सेक्टर के अंदर तेजी आने वाली है तो आपको पैसा बनाने से फिर कोई नहीं रोक पाएगा। और ये दोनों ही कंपनी एक ऐसे सेक्टर को बिलोंग करती हैं जो बाजार का फ्लेवर बनने वाला है आने वाले कुछ महीनों के अंदर। जी हाँ, सेक्टर का नाम है बैंकिंग सेक्टर और बैंकिंग सेक्टर के अंदर दोनों ही पी एस यू स्टॉक हैं। और मैंने क्यों कहा आपसे फ्लेवर बनने वाला है, क्योंकि इंटरेस्ट रेट आपको घटते दिखाई देंगे।
उस सिनेरियो में बैंकिंग शेयरों को सबसे ज्यादा फायदा होता है और सबसे बड़ी जो तेजी होती है बैंकिंग शेयरों में होती है। और जिनकी अर्निंग और प्रॉफिटेबिलिटी बड़ी है वो कैसे आपको नीचे दिख सकते हैं। ये मुझे लगता है कहीं ना कहीं कंसोलिडेशन है कि स्टॉक अपने क्यू आई पी प्राइस के भी नीचे मिल रहा है। जी हाँ, पहला जो हमारा Share है उसका नाम है Union Bank of India. एक सौ पैंतीस रुपए के आसपास क्यू आई पी हुआ है अभी कुछ दिन पहले, लगभग दो महीने भी नहीं होंगे इस बात को, और ये Share आज एक सौ पैंतीस रुपए के नीचे है। इंस्टीट्यूट्स इंस्टीट्यूट्स ने बैंक से Share खरीदे एक सौ पैंतीस रुपए के और Share एक सौ तीस रुपए का, और बुक वैल्यू लगभग एक सौ पच्चीस एक सौ सत्ताईस रुपए की अपने बुक वैल्यू के आसपास मिल रहा है। और बैंक की आप परफॉर्मेंस देखिए, एफ वाई ट्वेंटी फोर के अंदर मैनेजमेंट ने जो गाइडेंस दी, मैनेजमेंट ने वो बीट की। मैनेजमेंट ने जो बैंक को लेकर बातें कही, बैंक ने सभी चीज़ों पर यहाँ पर अपनी परफॉर्मेंस बिल्कुल क्लीन स्वीप करी है, यानी कि बैंक ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है। प्रॉफिटेबिलिटी के फ्रंट पर देखें, एसेट क्वालिटी के फ्रंट पर देखें, gross N P A, net N P A बड़ी तेजी से रिड्यूस करे हैं। बैंक यहाँ पर लगातार अपनी परफॉर्मेंस का सुधार रहा है। नेट इंटरेस्ट मार्जिन उसमें भी सुधार है। इवन आप बैंक के अगर वैल्यूएशन को भी देखें तो प्राइस टू बुक, जैसे मैंने आपको बताया, वन के मल्टीपल के आसपास है। पी ई के लिहाज से भी देखें तो सिंगल डिजिट पी ई है, बहुत ही सस्ते दिखाई दे रहे हैं। वैल्यूएशन के लिहाज से बहुत बड़ा गैप है। R O E double digit R O E, double digit R O E वाला बैंक वन के मल्टीपल पर मिल रहा है, आप सोचिए। और यहीं अगर स्मॉल टिकट साइज बैंक की बात करें तो आई ओ बी जैसा बैंक छह के मल्टीपल पे है। ऐसा क्यों है ये समझ में नहीं आ रहा। क्या ये बाजार जो इनको समय वैल्यूएशन दे रहा है वो जस्टिफाइड है? ये बैंक आपको इजीली यहाँ से डबल होता हुआ दिख सकता है अगर हम आने वाले छह महीनों के लिहाज से देखें। बैंकिंग सेक्टर मुझे लगता है अब यहाँ से यू टर्न लेने जा रहा है। जो ऊपरी लेवल से इनके अंदर गिरावट आई है वो कहीं ना कहीं खत्म होती दिख रही है। तो Union Bank of India जिन लोगों के पोर्टफोलियो का हिस्सा है उन्हें क्लियर कट इस स्टॉक को होल्ड करना चाहिए। दूसरा जो हमारा बैंक बैंकिंग इंडस्ट्री के अंदर है वो है Punjab national bank, P N B bank. जी हाँ, ये बैंक एट प्रेजेंट देखें तो एक सौ इक्कीस रुपए के आसपास कामकाज कर रहा है। एक सौ तैंतालीस रुपए से गिरकर एक सौ इक्कीस रुपए पे ये बैंक आ चुका है। आर ओ ई लगभग दस परसेंट को टच कर रही है। बुक वैल्यू सौ रुपए के आसपास है। वन पॉइंट टू के मल्टीपल पे ये बैंक ट्रेड कर रहा है। आर ओ ई यहाँ से मैनेजमेंट को बढ़ती दिख रही है। इवन रिकवरी तेजी से हुई है। बैंक का net interest margin, gross N P A, net N P A, asset quality में बहुत तेजी से सुधार है। अर्निंग में ग्रोथ है, रिकवरी बढ़ी है, यानी कि सभी पैमानों पर बैंक ने अच्छी खासी परफॉर्मेंस दिखाई है और कोई ऐसी नेगेटिव न्यूज नहीं है जिसको लेकर बैंक को चिंता हो ग्रोथ के फ्रंट पर, या आप कह सकते हैं बिजनेस के फ्रंट पर, डिपॉजिट लेवल पर हो या बैंक का लोन पोर्टफोलियो की बात करें। मींस बैंक बड़ी तेजी से ग्रो हुआ है और बैंक अगर हम एट प्रेजेंट देखें तो वैल्यूएशन के लिहाज से महंगा नहीं दिख रहा है। टेन परसेंट की आर ओ ई वाला बैंक लगभग वन पॉइंट टू के मल्टीपल पे है। ये बैंक आपको इजीली यहाँ से वन पॉइंट सेवन या वन पॉइंट एट के मल्टीपल पर देख सकता है। उस कंडीशन में लगभग एक सौ सत्तर से एक सौ अस्सी रुपए का टारगेट आने वाले आपको छह महीने के अंदर दिखा सकता है। इस बैंक के अंदर भी दम है, यहाँ से भी आपको पचास से साठ परसेंट का रिटर्न इजीली बनाकर देने का अपने फाइनेंशियल्स, फंडामेंटल्स, वैल्यूएशन और ग्रोथ के दम पर और सेक्टर के अंदर पॉजिटिव माहौल इसकी री रेट और सेक्टर के अंदर पॉजिटिव माहौल इन बैंक की री रेटिंग में बहुत बड़ा रोल करेगा। और मुझे लगता है कहीं ना कहीं इनके अंदर कंसोलिडेशन का फेस है, जल्दी इनके अंदर आपको बड़े ब्रेकआउट दिख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं ये वाले दोनों बैंक आपके पोर्टफोलियो का हिस्सा होंगे, क्योंकि हमने पहले भी इनको कवर किया है। और अगर आपके पोर्टफोलियो का हिस्सा है तो कन्विक्शन के साथ होल्ड कीजिए, इस गिरावट में डरने की जरूरत नहीं है, ये डर निकाल दीजिए, क्योंकि आपने दोनों ही अच्छी कंपनियां पकड़े हुए हैं, अच्छे बैंक पकड़े हुए हैं जो फंडामेंटली फाइनेंशियली स्ट्रांग हैं। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मुलाकात करेंगे एक नई वीडियो के साथ। फिलहाल के लिए नमस्कार।